Hello everyone, welcome back to my channel LEARN WITH RUCHI. आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 ऑफ एक्सरसाइज 14.3 करेंगे and this is factorise the expressions and divide them as directed. ये एक्सप्रेशन जैसे दे रखा है, पहले आपको इसको फैक्टराइज करना है, उसके बाद आपको डिवाइड करना है, right. And this sum is very very important because इस टाइप का एक सम तो ज़रूर ज़रूर आएगा आपके एग्जाम के अंदर एंड ये आपको बहुत ही अच्छे से आना चाहिए। तो स्टार्ट करने से पहले मैं हमेशा बोलती हूँ कि मेरे को सब्सक्राइबर्स की ज़रूरत है and I I need the subscribers. तो प्लीज़ अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, नए हैं आप व्यूअर, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, शेयर करेंगे तभी सब्सक्राइबर्स मेरे बढ़ेंगे एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो थैंक यू वेरी मच। अब हम लोग प्रोसीड करते हैं। फर्स्ट सम इज़, अब देखिए ये एक्सप्रेशन है y square plus seven y plus ten. पहले आप इस एक्सप्रेशन को अलग से लिख लीजिए और इसको फैक्टराइज करेंगे। अब आप देखिए फैक्टराइज हम लोगों ने सीखा हुआ है अलग अलग मेथड से, हमने Identities के थ्रू सीखा हुआ है, middle term splitting, common factor method. अब आपको देखना है इसमें से आप कौन सा मेथड यूज़ कर सकते हैं। कॉमन फैक्टर तो यूज़ कर नहीं सकते, पेयरिंग भी यूज़ नहीं कर सकते कि पेयर बना लें। अब क्या आप इसमें कोई आइडेंटिटी यूज़ कर सकते हैं, A plus B, A minus B, A square minus B square, कुछ कर सकते हैं। देखिए यहाँ तो स्क्वायर है बट ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, कोई आइडेंटिटी भी नहीं लग रही है। तो अब इसको आप किससे करेंगे, मिडल टर्म स्प्लिटिंग से, बिकॉज ये ट्राइनोमियल है, क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल है। मैंने पहले भी वीडियो, अगर आपने इसके पहले और एक्सरसाइजेस नहीं करी हैं 14.2 एंड 14.2, तो प्लीज़ आप डायरेक्ट इस पे मत आ जाइएगा, पहले आपको वो अच्छे से आनी चाहिए तभी आप ये वाला सम्स कर पाएंगे, ठीक है। अगर आप नहीं की है तो आप पहले वो एक्सरसाइजेस कीजिए एंड देन इस सम पे आइएगा तो आपको समझ में आएगा, अदरवाइज नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो अब इसको हम मिडल टर्म स्प्लिटिंग से करेंगे, राइट। तो मिडल टर्म ये है, हमें इसको स्प्लिट करना है। पहले भी मैंने बताया मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड क्या होता है। ये जो टर्म है लास्ट वाला कांस्टेंट है और जो जिसकी पावर स्क्वायर है उनको पहले मल्टीप्लाई करके देखिए क्या आया, टेन इंटू वाई स्क्वायर, तो क्या आ जाएगा टेन वाई स्क्वायर, ठीक है। अब जो इसकी न्यूमेरिक टर्म वैल्यू है टेन, टेन का आप प्राइम Factorisation निकाल लीजिए, टू फाइव ज़ा फाइव वन ज़ा। अब हमें दो ऐसी वैल्यूज़ चाहिए जिनको प्लस माइनस करने से तो सेवन आए। अब देखिए टू और फाइव ही आ गया हमारे पास, अगर हम two y plus five y करते हैं तो सेवन वाई आ गया, और two y multiply by five y करते हैं तो क्या आ जाएगा, टू फाइव टू फाइव ज़ा ten, y into y y square, ten y square आ गया। यही हमें चाहिए था। इसका मतलब जो हमारा पेयर है टू और फाइव का वो सही बन रहा है। तो अब इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, y square plus two y plus five y plus ten, ठीक है। ये हमारा रफ वर्क है, सम हम इधर कर रहे हैं।
अब आप इसको ये मिडल टर्म स्प्लिट हो गई, अब आप इसको सॉल्व करिए। अब, अब हम इसको ग्रुप बना सकते हैं। ये ग्रुप हो गया y square plus two y का एक ग्रुप और ये ग्रुप, इसमें से कॉमन क्या लिया, वाई, अंदर क्या आ गया वाई बचा, वाई स्क्वायर में से वाई बच गया और टू वाई में से वाई बाहर आ गया तो अंदर बच गया टू, प्लस इसमें से क्या ले सकते हैं, फाइव और टू है, कॉमन क्या ले सकते हैं फाइव, बिकॉज फाइव जो है अंदर आ जाएगा वाई, फाइव कॉमन फैक्टर था और आ जाएगा टू, ठीक है, फाइव टू ज़ा टेन होता है। अब हमें ये ध्यान रखना होता है कि जो ब्रैकेट में वैल्यू आएगी वो सेम आनी चाहिए, y plus two y plus two expression same आना चाहिए। अब ये एक पूरी टर्म हो गई, ये पूरी टर्म हो गई, तो कॉमन क्या आ जाएगा y प्लस टू, ठीक है, और यहाँ पे क्या बच जाएगा y plus five. Middle term splitting method मैंने पहले वाली वीडियोस में अच्छे से समझाया हुआ है, आप एक बारी वो वीडियो देखिए, उसी, उसके बाद ही ये सम कीजिएगा, राइट। अब इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के बाद हमारे पास आंसर आ गया y plus two y minus five. अब हम लोग जो ये सम दे रखा है उसको सॉल्व करेंगे। अब आप लिखिए नाउ, ठीक है, एग्जाम में भी आपको ऐसे ही लिखना है, now y square plus seven y plus ten जो ये था, इसको अब y square plus seven y plus ten divided by, ठीक है, यहाँ पे उसके बाद divided by y plus five, right. अब इसको जो हमने एक्सप्रेशन को सॉल्व किया वो क्या आया आंसर हमारा, उसकी जगह पे हम लोग सॉल्व करा हुआ लिख देंगे y plus two y plus five, नीचे आ जाएगा y प्लस फाइव। अब y plus five y plus five cut हो गया ऊपर नीचे, तो आंसर क्या बचा हमारा, y plus two is the answer, right. पहले जो गिवन एक्सप्रेशन है उसको सॉल्व करना है किसी मेथड से जिससे भी आपको समझ में आ रहा है, उसके बाद आप उसको उस डिवाइड कर देना है, that's it. Now will do the second part. Now this is the second part. Again m square minus fourteen m minus thirty two, ये जो एक्सप्रेशन है पहले आपको इसे सॉल्व करना है। M square minus fourteen m minus thirty two, right. इसको आप देखिए, आपको आइडेंटिटी यूज हो रही है, ये तो एम स्क्वायर है, क्या थर्टी टू कोई परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है? नहीं, ठीक है। तो अब इसके अंदर भी हम मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे। अब फोर्टीन एम है बीच के अंदर इसको स्प्लिट करना है, लेकिन यहाँ पे कितना है माइनस थर्टी टू और आगे कितना है एम स्क्वायर, ठीक है। आप ये देखिए minus, minus thirty two into m square आना चाहिए मल्टीप्लाई करने से, जो भी मिडिल टर्म स्प्लिट करेंगे it means minus thirty two m square आना चाहिए। अब जो न्यूमेरिक वैल्यू है थर्टी टू, उसको आप प्राइम फैक्टराइज कर लीजिए, ठीक है। टू एट ज़ा, टू फोर ज़ा, टू टू ज़ा एंड टू वन ज़ा।
अब ये जो टू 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 इसमें से आपको ऐसा पेयर बनाना है, दो नंबर्स ऐसे सेलेक्ट कर लेने हैं कि प्लस माइनस करने से तो माइनस फोर्टीन एम आना चाहिए। आपको साइंस का ध्यान रखना है, अगर माइनस है तो माइनस हमें कंसिडर करना पड़ेगा और मल्टीप्लाई करने से minus thirty two m square आना चाहिए, ठीक है। अब आप पहले देखिए, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन। एक नंबर अगर हम ये सिक्सटीन ले लेते हैं, इनका बना लेते हैं सिक्सटीन, ठीक है। इन ये टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन और एक बना लेते हैं टू। तो अब हम इसको कैसे लिख, हमें चाहिए माइनस फोर्टीन एम, इसका मतलब बड़े नंबर के साथ हम माइनस साइन लगाएंगे। एम है तो m, minus sixteen m plus two m, two बचा था ना, तो माइनस प्लस माइनस सिक्सटीन में से टू गया तो कितना बचा फोर्टीन एम। साइन कौन सा लगेगा, माइनस का। इसका मतलब ये दो नंबर्स अगर हमने सेलेक्ट कर लिए minus sixteen m plus two m, तो हमारा आंसर आ जाएगा माइनस फोर्टीन एम। और अगर हम इनको मल्टीप्लाई करके देखते हैं माइनस सिक्सटीन एम और टू एम, तो ऑब्वियसली सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू तो बनेगा ही, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो, क्योंकि हमने थर्टी टू का ही प्राइम Factorisation निकाला था। माइनस का माइनस लगा दिया, m into m m square, right. तो हमारा जो पेयर बन गया वो हो गया minus sixteen m plus two m, right. Plus minus करने से तो हमारा आंसर आ रहा है माइनस फोर्टीन एम, ठीक है। अब देखिए लिखिए एम स्क्वायर, उसके बाद क्या लिखेंगे minus sixteen m plus two m, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा प्लस थर्टी टू, ठीक है। ये इधर वाला पार्ट ये रफ में करना है आपको, जो भी आपको ट्राई करना है। उसके बाद ये हमारा मिडिल टर्म स्प्लिटिंग होके हो गया। अब ग्रुप बना लीजिए, इसका ग्रुप और इसका ग्रुप। अब एम स्क्वायर और माइनस सिक्सटीन एम में से कॉमन क्या ले सकते हैं, एम, अंदर आ जाएगा एक और एम, एम स्क्वायर में से एक एम बाहर तो अंदर आ गया एम, माइनस लगाया, सिक्सटीन एम में से एम बाहर आ गया तो अंदर आ गया सिक्सटीन, राइट, ब्रैकेट क्लोज्ड। उसके बाद प्लस का प्लस लगाया, two m plus thirty two में से क्या हो जाएगा, अब देखिए हमें अंदर चाहिए एम माइनस सिक्सटीन, राइट, हमें एम माइनस सिक्सटीन चाहिए। तो अब यहाँ पे माइनस थर्टी टू था, सॉरी, ठीक है। तो अब हमें क्या चाहिए, टू कॉमन आ गया, अंदर क्या बच जाएगा एम माइनस टू की टेबल में थर्टी टू कब आता है, सिक्सटीन पे, सिक्सटीन लिख दिया। तो ब्रैकेट के अंदर सेम होना चाहिए, ध्यान रखना है, m minus sixteen, m minus sixteen, यहाँ पे माइनस था तो हमने प्लस माइनस करेंगे तो माइनस ही आ जाएगा, राइट। अब देखिए इस वाले में से कॉमन क्या आ जाएगा, माइनस एम माइनस सिक्सटीन, तो इस टर्म में से एम माइनस सिक्सटीन बाहर आ गया, अंदर क्या बचा एम प्लस टू, टू आ गया, एम माइनस सिक्सटीन बाहर आ गया था, ठीक है। तो अब इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के बाद हमारा आंसर ये आया। अब हम क्या करेंगे, now ठीक है, ये जो एक्सप्रेशन लिखी थी m square minus fourteen m minus thirty two divided by करिए एम प्लस टू, ठीक है, समझ गए। अब ये जो एक्सप्रेशन आपने ऊपर जो सॉल्व करी है वो लिख दीजिए। हमने सॉल्व करके आंसर क्या निकाला है, m माइनस सिक्सटीन और m प्लस टू। पहले ध्यान से देखिएगा, उसके बाद प्रैक्टिस तभी की तभी कर लीजिएगा तो आपको और अच्छे से आ जाएगा। नीचे आ गया m प्लस टू, राइट। अब m प्लस टू से m प्लस टू कट हो गया, तो answer is m minus sixteen is the answer, right. पहले एक्सप्रेशन सॉल्व करना है और उसके बाद हमें डिवाइड कर देना है, सिंपल बात। Now will do the third part. Now this is the third part. तो पहले हमें ये एक्सप्रेशन को सॉल्व करना है, राइट। तो हम पहले लिख लेते हैं five p square minus twenty five p plus twenty, ठीक है। अब इस एक्सप्रेशन में अगर आप देखेंगे तो सब में न्यूमेरिक वैल्यूज़ है, तो अगर न्यूमेरिक वैल्यू सब में है और अगर उसमें से कोई कॉमन फैक्टर निकाल सकते हैं तो हम पहले कॉमन फैक्टर निकाल लेंगे। Yes, five twenty five twenty common factor हमारा फाइव आ जाएगा बिकॉज सब फाइव में आता है, तो अंदर क्या बच जाएगा, पी स्क्वायर माइनस फाइव के टेबल में ट्वेंटी फाइव कब आता है, फाइव पे, तो फाइव पी हो गया, प्लस ट्वेंटी कब आता है फाइव की टेबल में, फोर पे। तो अब हमारा जो एक्सप्रेशन आ गया ब्रैकेट के अंदर वो आ गया p square minus five p plus four. Again अब आप देखिए इसको हम मिडिल टर्म से स्प्लिट करेंगे क्योंकि आइडेंटिटी हम यहाँ पे यूज़ नहीं कर पाएंगे कोई भी, a minus b whole square, a plus b whole square या a square minus b square नहीं कर सकते हैं। तो अब हम लोग ये फाइव तो बाहर हो गया, अब ये जो है एक्सप्रेशन को मिडिल टर्म से स्प्लिट करेंगे। मिडिल टर्म से स्प्लिटिंग आपको आती है, अब four into p, four p square आना चाहिए मल्टीप्लाई करने से, और प्लस माइनस करने से फाइव पी आना, माइनस फाइव पी आना चाहिए। ब्रैकेट खो, खोला, अब देखिए मैं डायरेक्ट करके दिखाती हूँ इसमें बिकॉज ये बहुत ईजी है। माइनस फाइव पी अगर मैं इसको लिख दूँ माइनस फोर पी और माइनस वन पी, आप वैसे कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया है स्टेप बाय स्टेप, अगर समझना आ रहा हो तो कि प्राइम Factorisation निकालिए, या अगर आपको सम करते करते खुद ही आइडिया हो जाता है, यस हम ये पेयर ले सकते हैं। अब देखिए कैसे, minus four p minus one p minus minus plus, तो कितना आ जाएगा four p plus one p five p आ जाएगा। साइन कौन सा लगाएंगे, माइनस का। अब माइनस फोर पी और माइनस वन पी को अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाएगा, four p square. Four one ज़ा four, p into p p square, minus minus जब मल्टीप्लाई होता है तो प्लस हो जाता है, और मल्टीप्लाई करने से फोर पी स्क्वायर ही आना चाहिए था। तो इसका मतलब हमारा जो ग्रुप है minus four p minus one p, ये सेलेक्ट हमने सही किया है। उसके बाद लिख दीजिए फोर, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, फाइव स्क्वायर ब्रैकेट लगा लीजिए अब एक, अब ये ग्रुप बना लीजिए, ये ग्रुप बना लीजिए, इसमें से कॉमन ले लिया हमने, पी ब्रैकेट के अंदर आया, पी माइनस फोर पी में से पी बाहर ले आ गया था तो फोर, राइट। अब हमें ये ध्यान रखना है कि इधर भी ब्रैकेट में पी माइनस फोर ही आना चाहिए, और आगे पी के आगे क्या है, प्लस का साइन, यहाँ पे है माइनस का साइन, तो हम माइनस बाहर ले लेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे, अंदर पी आ जाएगा। अब इसके आगे कुछ नहीं है तो यहाँ पे वन होता है, राइट, तो ये वन आ गया। अब क्योंकि अगर आप खोलेंगे तो माइनस पी बन जाएगा वो, ठीक है। अब उसके बाद माइनस फोर आ गया, क्यों? क्योंकि माइनस माइनस बन के तो प्लस ही हो जाएगा, और हमें अंदर माइनस चाहिए, हमने बाहर माइनस ले लिया था तो माइनस माइनस प्लस हो गया, और ब्रैकेट के अंदर भी हमारा पी माइनस फोर ही आ गया। तो अब फाइव बाहर आ गया। अब इन ये दो टर्म्स बन गई, कॉमन क्या आ जाएगा, P minus four, bracket open कीजिए, इसमें से पी माइनस फोर बाहर आ गया, अंदर बच गया पी माइनस का माइनस और फिर वन बच गया अंदर, राइट। तो सॉल्व करने के बाद five P minus four P minus one आया आंसर। अब हम लोग डिवाइड करेंगे, यहाँ पे कर लेते हैं बिकॉज मेरे पास नीचे स्पेस नहीं है, आप नीचे ही प्रोसीड कीजिएगा एग्जाम में। अब लिखेंगे नाउ, ठीक है, उसके बाद ये एक्सप्रेशन लिख दीजिए, five P square minus twenty five P plus twenty divided by P minus one, ठीक है। अब जो ये एक्सप्रेशन ऊपर वाली है उसकी जगह पे आप ये लिख दीजिए five P minus four P minus one और नीचे आ जाएगा P minus one, P minus one P minus one cut हो गया, answer is five P minus four is the answer, right. तो अब हम लोग फोर्थ पार्ट करेंगे। Now this is the fourth part, ठीक है। यहाँ पे पहले न्यूमरेटर में क्या है, four y z, z bracket में z square plus six z minus sixteen. तो फोर वाई जेड हम बाद में कंसिडर करेंगे, अभी जो एक्सप्रेशन अंदर है उसको हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो z square plus six z minus sixteen है, ठीक है। अब अगेन ये जो एक्सप्रेशन है ये मिडल टर्म से ही स्प्लिट हो गई, आइडेंटिटी हम यूज़ नहीं कर सकते हैं इसमें, आप चाहे तो चेक करके देख सकते हैं कि क्या आप कोई आइडेंटिटी यूज़ कर सकते हैं, हम नहीं कर पा रहे हैं इसलिए हम लोग मिडल टर्म स्प्लिटिंग यूज़ करेंगे इसमें। अब देखिए मिडल टर्म स्प्लिटिंग में ये माइनस सिक्सटीन या जेड स्क्वायर मल्टीप्लाई करने से माइनस सिक्सटीन जेड स्क्वायर आना चाहिए और sixteen is the numeric value. तो आप पहले सिक्सटीन का प्राइम Factorisation देख लीजिए, टू एट ज़ा, टू फोर ज़ा, टू टू ज़ा एंड टू वन ज़ा, राइट। अब देखिए इसके अंदर क्या करेंगे कि प्लस माइनस करने से तो सिक्स जेड आना चाहिए, प्लस सिक्स जेड, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एक मैंने ले लिया एट नंबर, एक मैंने ले लिया टू, ठीक है। अब आपको इनको किस तरीके से एडजस्ट करना है कि सिक्स जेड आए, सिंपली माइनस लगा दिया, एट जेड और टू जेड, एट जेड में से टू जेड गया तो सिक्स जेड आ जाएगा, और एट जेड और multiply by minus two z, क्योंकि टू के आगे माइनस है तो माइनस टू जेड मल्टीप्लाई करेंगे तो एट टू ज़ा सिक्सटीन Z into Z Z square, यहाँ प्लस है, प्लस माइनस माइनस, इसका मतलब जो हम ग्रुप सेलेक्ट करेंगे वो होगा प्लस एट जेड और minus two Z. Plus minus करने से सिक्स जेड, मल्टीप्लाई करने से माइनस सिक्सटीन जेड स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। तो this is the rough work. उसके बाद आ गया आपका माइनस सिक्सटीन। अब ग्रुप बनाइए, ये ग्रुप, ये ग्रुप, जेड कॉमन आ गया, एक जेड अंदर आ गया, प्लस एट आ गया। अब जेड प्लस एट ही आना चाहिए इधर भी अंदर, माइनस बाहर लिया। अब कॉमन क्या आ जाएगा, टू है यहाँ पे, सिक्सटीन है, टू कॉमन आ गया, अंदर बच गया जेड। ब्रैकेट अगर ओपन करते तो माइनस टू जेड ही बन रहा है, ठीक है, तो हमारा सम सही है। उसके बाद हम लिखेंगे प्लस, क्यों, क्योंकि माइनस प्लस करेंगे तो माइनस ही बन जाएगा, राइट। और टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो ब्रैकेट के अंदर भी सेम आ गया, Z plus eight Z plus eight. अब जेड प्लस एट कॉमन ले लिया, उसके बाद ये ब्रैकेट ओपन किया, इस, हाँ, यहाँ से जेड प्लस एट कॉमन तो अंदर बच गया जेड, माइनस का माइनस टू का टू, राइट। नाउ ये हमारा सॉल्व हो गया। अगेन मैं इधर सम कर रही हूँ, ठीक है। अब हम लोग करेंगे नाउ, ये जो एक्सप्रेशन लिखी हुई थी अब इसमें फोर वाई जेड हम ले लेंगे, right. Four Y Z bracket में लिखेंगे पहले Z square plus six Z, उसके बाद लिखेंगे माइनस सिक्सटीन, राइट। अब फोर वाई, अब डिवाइडेड बाय क्या था, डिवाइडेड बाय भी लिखिए two Y Z plus eight. Now four Y Z, अब इसकी जगह पे आप क्या लिख देंगे, जेड प्लस एट और जेड माइनस टू। नीचे क्या आ जाएगा, टू वाई और जेड प्लस एट, ठीक है, ये जेड है। अब देखिए न्यूमेरिक वैल्यू टू वन ज़ा और टू टू ज़ा, वाई से वाई कट किया, जेड प्लस एट से जेड प्लस एट किया, तो आंसर विल बी, ऊपर न्यूमेरिक वैल्यू क्या बच गई, टू बच गई। मैं आंसर इधर लिख देती हूँ, ठीक है, आंसर आ जाएगा टू। उसके बाद क्या बचा, एक जेड बचा और यहाँ पे हमारे पास बचा जेड माइनस टू। तो ये हमारा आंसर हो गया। आप इसको इसके साथ मिक्स मत कर दीजिएगा, ये मैंने इधर लिखा है, ये हमने एक्सप्रेशन सॉल्व किया था, राइट। होप आप लोगों को समझ में आ रहा है ये, राइट। पहले एक्सप्रेशन सॉल्व किया, उसके बाद मैंने डिवीजन यहाँ पे करी, स्पेस नहीं थी, मैंने आंसर इधर लिख दिया है। तो now let's do the fifth. Now this is the fifth part.
ये देखिए यहाँ पे five P Q P square minus Q square है यहाँ पे, ठीक है। इसको अब पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर को आप पहले सॉल्व कर लीजिए, P square minus Q square, ये तो बहुत ईजी है, A square minus B square वाली आइडेंटिटी है यहाँ पे। तो आप P square minus Q square को कैसे लिख सकते हैं, P plus Q P minus Q. जो भी आइडेंटिटी यूज़ करेंगे वो आपको ब्रैकेट में लिखनी पड़ती है सिंस लगा के, since A square minus B square equals to A plus B and A minus B, right. अब ये सॉल्व करने के बाद ये आ गया, बस सिंपल था ये तो। नाउ अब आपको डिवाइड करेंगे, हमने एक्सप्रेशन अभी P square minus Q, Q square solve किया है, लेकिन उसके आगे बाहर फाइव पी क्यू भी था, तो अब आप लिखेंगे फाइव पी क्यू ब्रैकेट में लिखिए P square minus Q square divided by क्या था टू पी, फिर ब्रैकेट में पी प्लस क्यू। अब फाइव पी क्यू पहले लिखिए, अब इसको जो सॉल्व करके हमने क्या निकाला, P plus Q P minus Q, P plus Q P minus Q, और नीचे क्या आ जाएगा टू पी और पी प्लस क्यू, ठीक है। पी से पी कट गया ऊपर नीचे, बिकॉज ऊपर भी एक टर्म है नीचे भी एक ही टर्म है, मल्टीप्लाई में तो सब एक ही टर्म होता है और मल्टीप्लाई में होता है तभी हम ऊपर नीचे सिंप्लीफाई कर सकते हैं, कट कर सकते हैं। P plus Q P plus Q. अब फाइव और टू, टू जो है ये न्यूमेरिक वैल्यूज है, इसमें हम कुछ कट नहीं कर सकते हैं तो इसको एज इट इज़ लिखेंगे। तो answer would be five by two. अब यहाँ पे क्या बच गया, क्यू बच गया। आंसर मैं उधर लिख देती हूँ, मे बी आपको यहाँ नज़र ना आए। Answer would be five by two, उसके बाद क्या बच गया, एक क्यू बच गया, और यहाँ पे क्या बच गया, पी माइनस क्यू आ गया हमारा answer, right. Five by two, answer is five by two Q P minus Q is the answer. Now will do the sixth. Now this is the sixth part, twelve x y nine x square minus sixteen y square, ये ब्रैकेट में है, तो पहले हम ये ऊपर वाला ब्रैकेट वाला सॉल्व करेंगे, right. Nine x square minus sixteen y square. अगर आप देखेंगे तो अब यहाँ पे एक आइडेंटिटी यूज़ हम कर सकते हैं। ये आइडेंटिटीज़ आपने ऑलरेडी की हुई हैं जब हमने आइडेंटिटीज़ वाले सम सॉल्व किए थे, राइट, प्रीवियस एक्सरसाइजेस में, एक्सरसाइज 14.2 एंड 14.1 में। अगर आपने वो नहीं किया है तो ये सम करने में आपको प्रॉब्लम होगी, तो पहले आप 14.2 एंड 14.1 एक्सरसाइजेस अच्छे से कीजिएगा, राइट। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। देखिए नाइन एक्स स्क्वायर, अब इसको परफेक्ट स्क्वायर कैसे बना सकते हैं, हम लिख सकते हैं थ्री एक्स का होल स्क्वायर। वाई? क्योंकि थ्री एक्स into three x करेंगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स स्क्वायर ही बन जाएगा। उसके बाद माइनस, ठीक है, उसके बाद सिक्सटीन वाई स्क्वायर को कैसे लिख सकते हैं, फोर वाई का होल स्क्वायर, क्योंकि फोर वाई फोर वाई करेंगे तो सिक्सटीन वाई बन जाएगा। अब देखिए परफेक्ट स्क्वायर बन गया A square minus B square की फॉर्म में। ये हमारा ए हो गया इधर थ्री एक्स और फोर वाई हो गया हमारा बी। तो अब क्या हो जाएगा, A plus B A minus B. A क्या है थ्री एक्स और बी क्या है four Y. A plus B और ए माइनस बी, राइट। उसके बाद जो भी आइडेंटिटी आपने यूज़ की है वो आप लिख दीजिए। A square minus B square equals to A plus B and A minus B, ये हमने आइडेंटिटी यूज़ करी। अब हमारा सिंप्लीफाई करने के बाद ये एक्सप्रेशन हमारा ये आ गया। अब we will do the division now. अब इसके आगे पहले क्या लिखा हुआ था, ट्वेल्व एक्स वाई, अब पूरा लिखेंगे हम। उसके बाद nine x square minus sixteen y square divided by four x y three x plus four y जो था वो ब्रैकेट में था, ठीक है। अब ट्वेल्व एक्स वाई, पहले twelve x y as it is लिख दीजिए। उसके बाद ये जो एक्सप्रेशन था उसको सॉल्व करने के बाद क्या आया हमारा, three x plus four y and three x minus four y, right. नीचे क्या आ जाएगा, नीचे है हमारा four x y and three x plus four y, ठीक है, ये आ गया हमारा नीचे। उसके बाद अब देखिए x से x कटा, y से y कटा, ऊपर नीचे कट कर देंगे, three x plus four y, three x plus four y और फोर वन ज़ा एंड फोर थ्री ज़ा। तो न्यूमेरिक वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री, और उसके बाद सब कुछ कट हो गया, सिर्फ ये बचा है three x minus four y. तो आंसर इज, इज इसको ब्रैकेट में डालेंगे पहले, थ्री बाहर बचेगा और ब्रैकेट के अंदर बचेगा three x minus four y. तो answer is three in bracket आ जाएगा three x minus four y is the answer, right. Now we will do the, this one is six ना, this one, uh, now will do the seventh part. Now this is seventh part of question number five and this is the last part of question number five also. ठीक है, तो अब हम ये सॉल्व करते हैं। ऊपर में ये एक्सप्रेशन है, तो सबसे पहले हम ये जो ब्रैकेट में है fifty y square minus ninety eight इसको सॉल्व करेंगे।
तो 50 y square minus ninety eight, क्या ये कोई आइडेंटिटी बन सकता है? क्या इसको आप a square minus b square की फॉर्म में लिख सकते हैं? आप थोड़ा ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। ऐसे वाले सम्स हमने ऑलरेडी एक्सरसाइज 14.2 एंड 1 में, अ, 14.2 में किए हुए हैं, तो पहले आप वो आने चाहिए आपको, प्रैक्टिस कीजिए, उसके बाद ही इस सम पे आइएगा, अदरवाइज आपको मुश्किल होगी, ठीक है। तो अब देखते हैं, आ, 50 तो कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, 98 भी नहीं है। तो अब आप ये देखिए जो 50 है 98 है, इसका कोई कॉमन फैक्टर हो सकता है कि किसी सेम नंबर में आ, टेबल में आते हैं? यस, 2 में आते हैं, तो हम 2 से डिवाइड कर सकते हैं। तो 2 मैंने बाहर लिया, अंदर क्या आ जाएगा 25, 2 को 25 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 50 आएगा, ठीक है। वाई स्क्वायर प्लस 25 एक परफेक्ट स्क्वायर भी है, ठीक है। उसके बाद माइनस लगाया, अब 98, 2 की टेबल में 98 किस पे जाता है या किससे डिवाइड करने से, अ, 98 को 2 से डिवाइड करने से क्या आएगा, 49 आएगा। 49, 49 जो है 7 का परफेक्ट स्क्वायर है। देखिए 98 को अगर आप 2 से डिवाइड करते हैं तो 49 ही आंसर आता है, ठीक है ना। तो इसलिए हमने यहाँ पे 49 लिख दिया। अब 2 बाहर आ गया, अब ये परफेक्ट स्क्वायर की फॉर्म में हम लिख सकते हैं। स्क्वायर ब्रैकेट ओपन कीजिए, 25 वाई स्क्वायर को आप कैसे लिख सकते हैं, 5 वाई का स्क्वायर माइनस 49 को कैसे लिख सकते हैं, 7 का स्क्वायर, ठीक है। अब ये हमारा ए हो गया, a square minus b square, five y यहाँ पे हमारा ए हो गया एंड 7 हमारा बी हो गया। ये लिखना नहीं है आपको ए बी, ये मैं समझाने के लिए बता रही हूँ। उसके बाद ये 2 बाहर आ गया, अब a plus b a minus b की फॉर्म में five y plus seven and five y minus seven is the answer. इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करने से हमारा ये आया two five y plus seven five y minus seven, ठीक है। मैंने एक ही लाइन में इसलिए किया सॉल्व कि स्पेस कम है, आप दो तीन स्टेप में भी ऊपर नीचे करके कर सकते हैं या एक लाइन में भी कर देंगे तो भी कुछ नहीं फर्क पड़ता इस बात से, ठीक है। नाउ अब हम लोग डिवीजन करेंगे। यहाँ पे जो, अ, न्यूमरेटर में था, पहले था थर्टी नाइन वाई क्यूब, तो हम पहले लिखेंगे थर्टी नाइन वाई क्यूब, उसके बाद लिखेंगे fifty y square minus ninety eight, ठीक है। अब लिखिए थर्टी नाइन वाई क्यूब, यहाँ पे पहले डिवीजन में भी लिखना है क्या किससे डिवाइड करना है, twenty six y square five y plus seven से डिवाइड करना है। थर्टी नाइन वाई क्यूब बाहर लिखा, अब fifty y square minus ninety eight को जब हमने सॉल्व किया तो हमारा आंसर ये आया। तो अब इसको मल्टीप्लाई करके लिख दीजिए बिकॉज सब कुछ मल्टीप्लाई में ही है। 2, उसके बाद आ जाएगा फाइव वाई प्लस सेवन और आ जाएगा five y minus seven, right. नीचे आ जाएगा अब आपका ट्वेंटी सिक्स वाई स्क्वायर और आ जाएगा फाइव वाई प्लस सेवन। ठीक है, अब देखिए ये किससे जा सकता है, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स होता है और थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन होता है। ठीक है, अब ये एक टू वैल्यू आ गई और यहाँ पे भी टू है तो टू से हम टू कट कर देंगे, तो हमारे पास जो वैल्यू बचेगी न्यूमेरिक वो क्या होगी, three. Five y plus seven and five y plus seven हमने पूरा कट कर दिया, राइट, ये हो गया कट। उसके बाद यहाँ पे वाई क्यूब है, नीचे है वाई स्क्वायर, तो आप कैसे लिख सकते हैं इसको, वाई क्यूब माइनस टू। कौन सा फॉर्मूला लगाया, x raise to the power m upon x raise to the power n, y cube minus two. अब यहाँ पे क्या बच जाएगा, फाइव वाई माइनस सेवन, तो answer would be three y, three में से टू गया, वन बचा तो y and five y minus seven. तो answer is three y y five y minus seven is the answer. So अब हमारा ये वाली एक्सरसाइज 14.3 ओवर हो गई है। Now we will do the next exercise 14.4 in my next video. Till then take care, bye, and please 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 subscribe my channel and like and share. I really need the subscribers. Thank you, bye.